अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ahsan Mahmood and welcome to Zaions. इस वीडियो में हम WAMP को विंडोज में इंस्टॉल करेंगे और उसकी बेसिक यूजेज का प्रोसेस देखेंगे। चलते हैं वीडियो की तरफ। WAMP को विंडोज में इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आप गूगल क्रोम को ओपन कर लें और WAMP लिख के सर्च करें। इस पे फर्स्ट वेबसाइट पे सर्च करें WAMP सर्वर डॉट कॉम और यहाँ पर स्टार्ट यूजिंग WAMP इस पे क्लिक करें। यहाँ पे जो भी आपकी विंडोज की बिट वर्जन है, सिक्सटी फोर बिट वाले सिक्सटी फोर बिट वर्जन को डाउनलोड कर लें और थर्टी टू बिट वाले थर्टी टू बिट वर्जन को डाउनलोड कर लें। मैं सिक्सटी फोर बिट वर्जन को डाउनलोड करूंगा। इस पे क्लिक करें और यहाँ पर you can download it directly इस पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप इस यू आर एल पे आ जाएंगे और ये दो सेकंड के बाद डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगी। हमेशा की तरह फ्री डाउनलोड मैनेजर डाउनलोड को कैच कर लेगा और मैं इसे यहाँ पे कैंसिल कर दूंगा। आप डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिएगा। मैंने इसे ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया हुआ। मैं कैंसिल करूंगा और ये सर्वर ब्राउजर पे चला जाएगा। यहाँ से भी कैंसिल कर दूंगा और अब मैं इसका जो इंस्टॉलर है उसको स्टार्ट करूंगा। डाउनलोड्स WAMP और ये रहा हमारा WAMP सर्वर। इस पे डबल क्लिक करके इसको स्टार्ट कर लें। जैसे ही आपकी डाउनलोड कंप्लीट हो जाए और जो एडमिन अलर्ट आपके सामने आएगा वहां पे यस क्लिक कर दें। मैं इसे क्लोज कर दूंगा और इसे भी क्लोज कर दूंगा और इसे क्लोज कर दूंगा। यहाँ पे इंग्लिश ही सिलेक्ट रहने दें अनटिल अनलेस कि आप कोई और लैंग्वेज सिलेक्ट करना चाहें। ओके, यहाँ पे I accept, next, next. ज्यादा सॉफ्टवेयर की तरह ऑलमोस्ट हर एक सॉफ्टवेयर में मेन जो काम होता है नेक्स्ट नेक्स्ट करना ही होता है। यहाँ पे हम ब्राउज करेंगे XAMPP, WAMP, LAMP, इस तरह के जो टूल होते हैं जिसमें आपका एक्चुअल जो कोड है वो सॉफ्टवेयर की डायरेक्टरी के अंदर ही कहीं पे सेव होना है, उसको प्लीज सी में इंस्टॉल ना किया करें कि किसी भी वजह से अगर आपकी सी ड्राइव करप्ट हो जाती है, विंडो उड़ जाती है, तो आपका काम डिस्टर्ब ना हो, आपका काम जो आपका वर्क है वो लॉस्ट ना हो जाए, आपका डाटा लॉस ना हो। ओके, हम WAMP को वर्क डायरेक्टरी में यहाँ पर एक न्यू फोल्डर बनाएंगे WAMP के नाम से और इसके अंदर WAMP को इंस्टॉल करेंगे। ओके, नेक्स्ट, यहां से बेसिकली जो टॉप मोस्ट है उसको सिलेक्ट कर लें, लेटेस्ट जो जितनी भी एंट्रीज हैं, और बाय डिफॉल्ट बाकी सारों को सिलेक्ट रहने दें। WAMP का जो सबसे ज्यादा बड़ा फायदा है वो ये है कि आप ऑन the गो इसकी P H P का वर्जन चेंज कर सकते हैं और डेटाबेस वगैरह और भी काफी। लेकिन जो मेन इसका बेनिफिट है वो ये है कि आप चलते हुए WAMP में P H P का वर्जन चेंज कर सकते हैं और इजीली आपको वो एक ह्यूज बेनिफिट है। मैंने वहां पे नेक्स्ट क्लिक किया और इंस्टॉल पे क्लिक कर दिया। अब ये इसकी जो फाइल्स हैं उनको प्रॉपरली डी ड्राइव में, जो हमारी वर्क ड्राइव थी उसमें WAMP के फोल्डर में उसको इंस्टॉल कर देगा। इसकी इंस्टॉलेशन के प्रोसेस को कंप्लीट होने देंगे और फिर हम कंटिन्यू करेंगे। मेरे लिए यहाँ पे इंस्टॉलेशन का प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो गया है और यहाँ पे ये मुझसे पूछ रहा है Edge will be used as browser for WAMP, do you want to choose another browser? यहाँ पे यस पे क्लिक करें और हम गूगल क्रोम को चूज करेंगे। यहाँ पर मैं सी ड्राइव में आऊंगा, प्रोग्राम फाइल्स, यहाँ पर गूगल क्रोम एप्लीकेशन और क्रोम डॉट ई एक्स ई। अब ये बता रहा है कि जो नोटपैड है वो इसका टेक्स्ट एडिटर चूज होगा, क्या कोई और चूज करना है? यस, क्योंकि ये कोड के रिलेटेड है तो हम वी एस कोड को सिलेक्ट करेंगे। एक जो आसान तरीका है सर्च करने का वो ये है कि आप विंडो का बटन दबाएं और वी एस कोड को सर्च करें। यहाँ पे जब यहाँ पे आ जाए इस पे राइट क्लिक करें और ओपन फाइल लोकेशन, ये एक फोल्डर ओपन करेगा, ये इसकी शॉर्टकट का फोल्डर ओपन करेगा। आपने अगेन इस पे राइट क्लिक करना है और ओपन फाइल लोकेशन, ये इसकी अब एक्चुअल फाइल लोकेशन है जहां पे ये इंस्टॉल्ड है। मैं इसका पाथ यहाँ से कॉपी कर लूंगा, इसे क्लोज करूंगा और यहाँ पे इसका पाथ पेस्ट कर दूंगा। ये एक आसान वे है जल्दी सॉफ्टवेयर को फाइंड करने का। डबल क्लिक करूंगा और हमने ब्राउजर को क्रोम ब्राउजर सेलेक्ट कर लिया और जो कोड एडिटर था उसको V S code editor set कर दिया। अगर आप दोनों में से किसी का भी इंस्टॉलेशन का प्रोसेस और बेसिक यूजेज का प्रोसेस देखना चाहते हैं तो मैं दोनों की वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, आप वहां से देख सकेंगे। बाकी अब मैं इसे कंटिन्यू होने दूंगा, जैसे ही ये कंप्लीट होगा फिर हम कंटिन्यू करेंगे। मेरे लिए यहाँ पे प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। मैं यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा और फिनिश पे क्लिक कर दूंगा। इसी के साथ WAMP ब्राउजर सिस्टम पे प्रॉपरली इंस्टॉल हो गया। मैं यहाँ पे डबल क्लिक करके WAMP ब्राउजर को स्टार्ट कर लूंगा। एडमिन अलर्ट आपके सामने आएगा, उसको यस क्लिक कर दें और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि WAMP सर्वर वो जो सर्विसेज इसकी हैं जिसमें P H P आ जाता है, MySQL आ जाती है और भी जो डीबीज एक दो है वो सारी ये स्टार्ट करा रहा है। और फर्दर जो भी P H P के जो भी इसमें सर्विसेज इसमें अवेलेबल है वो सारी सर्विसेज ये वन बाय वन स्टार्ट कर रहा है। इसीलिए इसको एडमिन परमिशन चाहिए होती है ताकि ये सर्विसेज को स्टार्ट कर सके। जैसे ही ये सर्विसेज स्टार्ट हो जाएंगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आइकॉन ऑलरेडी यहाँ पे आ गया। पहले वो रेड था, बाद में वो ऑरेंज हुआ और अब वो ग्रीन हो गया है। इसका मतलब है कि पहले जब रेड था तब कोई सर्विसेज नहीं थी चल रही, ऑरेंज कोई सर्विस चल रही है, कुछ स्टार्टिंग हो रही है, ग्रीन सारी सर्विसेज चल रही है। मैं इस पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारी सर्विसेज जो कि अभी करंटली चल रही हैं। मैं इस पे एक दफा फिर इस आइकॉन पे क्लिक करके इस पे क्लिक करूंगा और यहाँ से आप P H P का version on the go change कर सकते हैं। वर्जन पे आए, दूसरे वर्जन को सिलेक्ट करें और P H P का वर्जन चेंज हो जाएगा। इसी तरह आप MySQL का वर्जन उसको चाहें तो चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे बेसिकली ऐड करना पड़ेगा। मेन जो है P H P का वर्जन ही चेंज करने की जरूरत आती है। हम गूगल क्रोम को ओपन करेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे लोकल होस्ट। ये लिख के जब आप एंटर करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। प्लीज आपने स्पेस देके लोकल होस्ट नहीं लिखना, नहीं तो वो एज अ सर्च रिजल्ट जो है ना उसको सर्च करेगा, क्योंकि मैं एक दफा लोकल होस्ट कर चुका हूं तो वो कैशे की वजह से यहाँ पे आ गया। लेकिन अगर मैं सर्च रिजल्ट इसको करूंगा तो वो गूगल पे चला जाएगा। ये गूगल सर्च, ये वाला काम नहीं करना, ये सर्च रिजल्ट में चला जाएगा। इस तरह अगर आपका बार बार इसी पेज पे आ रहा हो तो उसका तरीकाकार ये है कि आप H T T P colon back forward slash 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 local host ये पूरा टाइप करके एंटर करेंगे तो ये एग्जैक्टली इस पेज पे आएगा जब आपका ये WAMP का सर्वर ये चल रहा होगा। यहां से अब जो डेटाबेस एडमिन पैनल है वो local host slash P H P my admin, यहाँ पे ये डेटाबेस एडमिन पैनल है। यहाँ पर आप डेटाबेसेस क्रिएट कर सकते हैं, एग्जिस्टिंग को अपडेट कर सकते हैं और चाहे तो किसी को डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पे जो बाय डिफॉल्ट इसका यूजर नेम होता है वो है रूट और पासवर्ड नल, लॉगिन, और इसी के साथ आप जो अपनी MySQL का जो सर्वर है वहां पे जो डेटाबेसेस हैं वो सारी आपको यहाँ पे साइड में नजर आ रही होगी। आप न्यू डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं और जो भी चाहें उसके साथ कर सकते हैं। P H P info आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि करंटली जो P H P का वर्जन है वो एट है। मैं यहाँ पर आऊंगा, WAMP पे क्लिक करूंगा, P H P पे होवर करके वर्जन्स पे क्लिक करके इसको चेंज कर दूंगा एट पॉइंट टू पे। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एक सर्विस को क्लोज करेगा। ऑरेंज का मतलब इसने कोई सर्विस क्लोज की और उसको रीस्टार्ट कर रहा है, और जैसे ही वो काम कंप्लीट हो जाएगा ये ग्रीन हो गया, मीन के ये सर्विस जो है वो प्रॉपरली अपडेट हो गई है। और यहाँ पर अपडेटिंग सेटिंग्स का आ रहा था, मैं अब इसको रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे on the go P H P का वर्जन चेंज हो गया। तो ये WAMP की एक बड़ी ही अच्छी क्वालिटी है। ये थी आज की वीडियो, इसमें आपने देखा कि आप WAMP को विंडोज मशीन में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और उसको कैसे यूज कर सकते हैं। वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो उसको कमेंट सेक्शन में मेंशन करें। वीडियो पसंद आई हो तो please like share and comment करें। कमेंट करके बताएं कि WAMP से पहले आप कौन सा जो टूल है वो यूज करते हैं, जैसे ज़ैम्प, लारागोन या जो भी, और क्या आप WAMP पे स्विच करना पसंद करेंगे या नहीं करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इस तरह की और बहुत सी वीडियोस आती रहेंगी। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।
Don't forget to like this video and also subscribe to my channel.